एस आर के म्यूजिक प्रस्तुत निर्माता रोशन सिंह और सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की हालिया रिलीज फिल्म rang de basanti इतिहास रचने जा रही है। ये हम नहीं कह रहे, बल्कि ये इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन कह रहा है, जो कि माउथ पब्लिसिटी के बाद और तेजी से बढ़ता जा रहा है। मालूम हो कि भोजपुरी फिल्में पैन इंडिया रिलीज नहीं होती हैं, लेकिन निर्माता रोशन सिंह और सह निर्माता शर्मिला आर सिंह ने अपनी फिल्म rang de basanti को पैन इंडिया रिलीज करने का साहस दिखाया और जिसे दर्शकों ने खूब सहारा भी है। फिल्म में खेसारी लाल यादव के साथ रति पांडे और डायना खान है। rang de basanti को लगभग 250 सिनेमा घरों में रिलीज किया गया है। फिल्म से जुड़े लोगों ने बताया कि फिल्म को मल्टीप्लेक्स पर अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। फिल्म के निर्माता का कहना है कि जिस उद्देश्य से हमने फिल्म बनाई थी वो पूर्ण होते ही दिखाई दे रही है, क्योंकि एक वर्ग जो भोजपुरी फिल्मों से कटा हुआ था, मल्टीप्लेक्स में रिलीज होने से दर्शकों ने थिएटर में आना शुरू कर दिया। हालांकि फिल्म का बजट करोड़ों का है और ये भोजपुरी की सबसे बड़े बजट की फिल्म भी है। ऐसे में अनुमान है कि फिल्म आने वाले कुछ एक दिनों में अपनी लागत वसूल कर लेगी और मुनाफे की कमाई करेगी। फिल्म के लिए सबसे सकारात्मक बात यह है कि इसे दर्शक मल्टीप्लेक्स में फिल्म को खूब एंजॉय कर रहे हैं और लोग एक दूसरे को इस फिल्म को देखने के लिए भी कह रहे हैं। फिल्म के पीआरओ रंजन सिन्हा ने बताया कि रोशन सिंह ऐसी फिल्में बनाना चाहते हैं जिनको मल्टीप्लेक्स में रिलीज किया जाए, क्योंकि अभी तक ऐसा नहीं होता आया है। उन्हें मल्टीप्लेक्स में अच्छी टिकट बुकिंग की खबर मिल रही है। इस तरह फिल्म को लेकर अच्छी हाइप देखने को मिली है। दिलचस्प ये है कि भोजपुरी फिल्म rang de basanti को उड़ीसा, राजस्थान, हरियाणा, अहमदाबाद, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, हैदराबाद, चेन्नई और मध्य प्रदेश में भी रिलीज किया गया, जिसके डायरेक्टर प्रेमांशु सिंह हैं। मालूम हो कि फिल्म rang de basanti में खेसारी लाल यादव, रति पांडे और डायना खान के साथ अमिताभ भट्टाचार्य, फिरोज खान, मास्टर ऋषभ यादव, राज प्रेमी, आमिर सरवर, अमित तिवारी, समर्थ चतुर्वेदी, प्रकाश जैश, ज्योति कलश और रीना रानी हैं। फिल्म के कहानीकार मनोज कुशवाहा हैं और संगीतकार ओम झा। फिल्म के गीतकार प्यारे लाल यादव, अरविंद तिवारी, राकेश निराला, डॉक्टर कृष्ण एन शर्मा और सत्य सावरकर हैं। तो आपने अभी तक ये फिल्म देखी कि नहीं देखी, और देखी तो आपको ये फिल्म कैसी लगी, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। अभी के लिए इतना ही। Bureau report, BIHAR UPDATE।